संक्षारण या कोरोजन के बारे में जानेंगे। आप सभी बहुत अच्छे से परिचित हैं कि घरों में जब हम लोहे की वस्तुओं को काफ़ी समय के लिए बाहर छोड़ देते हैं, पेंट भी नहीं लगाते हैं, तो कैसे उसके ऊपर भूरे रंग की एक परत जम जाती है जिसे हम जंग कहते हैं। ही बहुत सारी ऐसी क्रियाशील धातुएं होती हैं जिसका धीरे-धीरे क्षय होने लगता है, अर्थात जो धातुएं होती हैं वो अपने मूल गुणों को खो देती हैं। जैसे चांदी के ऊपर काले रंग का लेयर चढ़ जाता है। इसी प्रकार से जो कांसा है, कांसे पर भी देखिए कैसे हरे रंग की परत जम जाती है जब उसका संक्षारण होता है। तो ऐसे बहुत सारी धातुएं आपको मिलेंगी अपनी डेली लाइफ में कि लोहे में जंग लगना या चांदी के ऊपर काले रंग की परत का जम जाना, इसी प्रकार से जो कांसा है उस पर हरे रंग की परत का जम जाना। तो संक्षारण वास्तव में क्या होता है? तो किसी भी धातु को जब हम वायु या नमी, वायु में ऑक्सीजन है और वायु में नमी भी है, एच टू ओ भी है, तो उसकी उपस्थिति में लगातार यदि वह धातु उसके संपर्क में आता है तो उस धातु के ऊपर एक परत जम जाती है। उस धातु का जो मूल गुण है वो धीरे-धीरे समाप्त होने लगता है। इसे हम कहते हैं संक्षारण की प्रक्रिया। तो संक्षारण को यदि हम परिभाषित करेंगे तो वह इस प्रकार होगा कि वायुमंडल में उपस्थित गैसों, वायुमंडल में बहुत सारी गैसेस होती हैं, तो उन गैसों तथा नमी द्वारा धातुओं को धीमी गति से अवांछित यौगिकों में बदल जाने का प्रक्रम। तो धातुओं के ऊपर जो अवांछित लेयर चढ़ जा रहा है, ये अवांछित लेयर किसके कारण आ रहा है? वायु में प्रेजेंट जो ऑक्सीजन है या कार्बन डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, कई सारी गैसेस होती है, साथ-साथ नमी होती है, इन सब के कारण वो जो क्रियाशील धातु है वह जब इनके संपर्क में डायरेक्ट आती है तो उसका जो मूल गुण है वह धीरे-धीरे समाप्त होने लगता है, उसके ऊपर एक अवांछित लेयर आ जाती है। इसे हम संक्षारण क्रिया के रूप में समझते हैं। संक्षारण का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल जो है वो जंग लगना। शुद्ध लोहा होता है वो ये एक तरह से एनोड की तरह कार्य करता है। तो जैसे ही वो, अ, किसी भी स्थान पे रखा है जहाँ उसको खुले में वायु भी के संपर्क में है, नमी के संपर्क में है, तो उसमें ऑक्सीकरण की क्रिया होने लगती है। तो ऑक्सीकरण की क्रिया होगी तो F E to F E यदि लें तो two F E is equal to two F E two plus plus यहाँ फोर इलेक्ट्रॉन दर्शा रहे हैं क्योंकि सामने हमने दो लिया, एक एफ ई से एफ ई टू प्लस बना, दो एफ ई लेंगे तो to F E two plus बना तो चार इलेक्ट्रॉन निकले। अब इलेक्ट्रॉन निकलने की क्रिया हुई, यानी यहाँ पर ऑक्सीकरण की क्रिया हो रही है जो कि एनोड पर होती है। कैथोड पर किस प्रकार रिएक्शन होगा, यानी अशुद्ध लोहा जो है वो यहाँ पर कैसे रिएक्ट करेगा, क्योंकि उसके पास जल भी है, ऑक्सीजन भी है और साथ-साथ में चार इलेक्ट्रॉन उसको प्राप्त हो रहा है शुद्ध लोहे में ऑक्सीकरण होने के बाद। तो O two plus four H plus plus four electron equal to two H two O.
अब ये दोनों एनोड और कैथोड के रिएक्शन को यदि हम जोड़ दें तो नेट सेल रिएक्शन प्राप्त होगा। तो संक्षारण की क्रिया के लिए जो नेट सेल रिएक्शन है वो प्राप्त होता है हमें यहाँ पर two F E plus O two plus four H plus equal to two F E two plus plus two H two O. Two O H minus यानी हाइड्रोक्साइड यानी ओ एच माइनस के साथ वो रिएक्ट होता है। एफ ई सेकेंड हाइड्रोक्साइड का निर्माण हुआ, F E O H whole twice का निर्माण हुआ। जैसे ही इसको जल के संपर्क में रखा जाता है, धीरे-धीरे यह हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड में परिवर्तित होता है, यानी जंग में परिवर्तित होने लगता है, भूरे रंग का एक लेयर लोहे के ऊपर बनने लगती है। तो इस रिएक्शन को हम कंप्लीट रिएक्शन को कैसे देखेंगे, तो ये होगा two F E O H twice plus half O two plus H two O equal to F E two O three dot X H two O, यानी हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड प्राप्त हुआ, जो यहाँ पर रस्ट या जंग के रूप में जाना जाता है। यहाँ पर संक्षारण की क्रिया को हम देख रहे हैं कि बहुत सारे कारक हैं जो प्रभावित करते हैं। यानी लोहे को यदि हम थोड़ा बचा कर रखें, उस पर पेंट लगा दें, ग्रीस लगा दें, तो लोहे का बचाव होने लगता है। तो ये सीधा-सीधा समझ में आता है कि संक्षारण की क्रिया वायुमंडल के प्रभाव में बहुत तेज़ी से होने लगती है, क्योंकि वायुमंडल में काफ़ी सारी गैसेस भी होती हैं, नमी भी होती है, क्षारीयता भी होती है, अम्लीयता भी होती है। तो इस तरह से प्रभावित करने वाले इसके बहुत सारे कारक होंगे। साथ ही साथ जो धातु जिसका संक्षारण हो रहा है, जो बहुत ज़्यादा क्रियाशील भी है, तो भी संक्षारण तेज़ी से होगा। बहुत सारे कारण होते हैं जिससे किसी भी धातु का संक्षारण होने लगता है। तो अब हम जानेंगे कि कैसे किसी धातु का संक्षारण बहुत तेज़ी से होता है या बहुत धीमी गति से होता है। तो सबसे पहला हम देखेंगे धातुओं की प्रकृति। जो धातुओं की प्रकृति है, धातु यदि बहुत अधिक क्रियाशील है तो वह तेजी से संक्षारित होगा, और जो धातु कम क्रियाशील होते हैं उसका संक्षारण धीमी गति से होगा। दूसरा हम देखेंगे कि धातुओं पर अशुद्धियाँ, अशुद्धियाँ जितनी ज़्यादा प्रेजेंट होंगी उतनी तेज़ी से वह संक्षारित होने लगता है। तो धातुओं में अशुद्धि यदि ज़्यादा है तो संक्षारण तेज़ी से होगा। तो इसी तरह से जो अशुद्ध लोहा है, यानी जिसका संक्षारण हो चुका है और उसको यदि वायु के संपर्क में रखा जाता है तो वो और तेज़ी से संक्षारित होने लगता है। तीसरा हम देखेंगे वायुमंडल की प्रकृति। तो वायुमंडल में बहुत सारी गैसेस होती हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, नमी है, तो इन सब की उपस्थिति में बहुत तेज़ी से संक्षारण की क्रिया होने लगती है। वायुमंडल में खारापन भी रहता है, इसके कारण भी संक्षारण होने लगता है।
अगला हम देखेंगे धातुओं की विकृति। मतलब कोई धातु यदि समतल है, समतल सतह पर धातुओं का संक्षारण जो है वो धीमी गति से होगा, और यदि धातु की सतह खुरदरी है, विकृत है, तो वहाँ पर संक्षारण बहुत तेजी से होने लगता है। किसी भी धातु की समतल सतह का संक्षारण बहुत धीमी गति से होगा और खुरदरी सतह का जो संक्षारण है वो बहुत तेजी से होता है। अगला हम देखेंगे कि विद्युत अपघट्य की उपस्थिति। तो यदि कहीं पर विद्युत अपघट्य भी उपस्थित है तो वो तेजी से संक्षारण करता है। जैसे अगर हम नमक के विलयन में रखे हुए लोहे का संक्षारण तेजी से होता है, क्योंकि यहाँ जो सोडियम क्लोराइड है वह एक विद्युत अपघट्य की तरह कार्य करने लगता है। पीएच से भी संक्षारण प्रभावित होता है। कैसे? क्षारीय माध्यम में जो संक्षारण है वो धीमी गति से होगा और अम्लीय माध्यम में संक्षारण तीव्र गति से होने लगता है। संक्षारण को रोकने के कौन-कौन से उपाय हैं? संक्षारित होती वस्तुओं को यदि हम वायुमंडल के संपर्क में न रखें, यानी उस धातु जो क्रियाशील धातु है जिसका संक्षारण हो रहा है उसको यदि वायुमंडल के संपर्क से अलग कर दिया जाए, तोड़ दिया जाए, उसके बीच में एक बैरियर बना दिया जाए, तो भी वह संक्षारित होने से बच सकती है। तो ऐसे ही बहुत सारे उपाय हैं, तो कुछ उपाय उसमें से हम देख लेते हैं। रोधिका रक्षण। रोधिका रक्षण यानी बैरियर, बैरियर बना देना। जिस धातु का संक्षारण हो रहा है उसको वायुमंडल के संपर्क से तोड़ देना। तो इसके लिए हम प्रायः घरों में किसी वस्तु पर, जैसे लोहा है तो लोहे पर हम पेंट लगा कर रख सकते हैं, उस पर ग्रीस भी लगा देते हैं। साथ ही हमने अध्याय के शुरू में देखा था इलेक्ट्रोप्लेटिंग। तो जो ज़्यादा क्रियाशील जो धातुएँ होती हैं उसके ऊपर इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए, जैसे लोहा है तो लोहे के इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए हम यूज़ कर सकते हैं टिन का, निकिल का, क्रोमियम का, इस तरह की धातुओं का लेयर उसके ऊपर चढ़ा देते हैं तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग की क्रिया से भी उस धातु का संक्षारण रुक सकता है। यहाँ पर दूसरा है उत्सर्ग रक्षण। उत्सर्ग रक्षण का अर्थ होता है कि जो क्रियाशील धातु है जिसका संक्षारण हो रहा है उसके ऊपर उससे भी ज़्यादा क्रियाशील धातु की लेयर यदि चढ़ा दी जाए तो जो ज़्यादा क्रियाशील धातु है उसका संक्षारण होगा और जो लोहा है वो बच जाएगा। कारणों में हम लोहे को ही लेकर चल रहे हैं, तो लोहा जो है उसके लिए जो वैल्यू है ई ज़ीरो का मान है वो माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर फोर है। तो लोहे की सतह पर यदि जिंक की लेयर को चढ़ा देते हैं तो इस प्रक्रिया को गैल्वेनीकरण या गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। तो गैल्वेनीकरण की क्रिया में या जो गैल्वेनाइज्ड आयरन है तो वास्तव में वहाँ बनता क्या है, वहाँ पर बनता है zinc carbonate dot zinc hydroxide. तो Z N C O three dot Z N O H whole twice, इसका एक लेयर उसके ऊपर बन जाता है, इसे हम गैल्वेनाइज्ड आयरन भी कहते हैं। तो गैल्वेनीकरण की क्रिया में ये विशेष रूप से ध्यान रखना है कि लोहे के ऊपर जिंक का ही लेयर चढ़ा रहे हैं, तो इसे हम गैल्वेनीकरण कहते हैं।
यहाँ पर यदि लोहे के ऊपर जिंक की लेयर चढ़ा रहे हैं तो जिंक का संक्षारण हो जाएगा और लोहा बच जाएगा। यदि जब तक उसके ऊपर जिंक की लेयर चढ़ी हुई है तब तक ये संक्षारण जो है जिंक के ऊपर होता रहेगा, लोहा बचा रहेगा। कभी ऐसा हो सकता है कि इस गैल्वेनाइज्ड आयरन पर खरोंच आ जाए, तो अब क्या होगा, खरोंच आने पर दोनों का संक्षारण होगा, लेकिन देखना यह है कि पहले किसका संक्षारण होता है। तो इसके लिए हम ई ज़ीरो की वैल्यू से कंपेयर कर लेते हैं। लोहे के लिए जो ई ज़ीरो की वैल्यू है वो यहाँ पर हम देखेंगे F E two plus plus two electron is equal to F E, तो माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर फोर है। जिंक के लिए zinc two plus plus two electron is equal to zinc, तो जिंक के लिए जो ई ज़ीरो की वैल्यू है वो है माइनस ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स। तो चूंकि यहाँ पर जिंक के लिए ई ज़ीरो का ऋणात्मक मान ज़्यादा है और आयरन के लिए जो ई ज़ीरो का ऋणात्मक मान है वो जिंक की तुलना में यहाँ पर कम है, तो दोनों में ज़्यादा क्रियाशील जिंक है। दोनों का ही संक्षारण होगा खरोंच आने पर, लेकिन पहले संक्षारण की क्रिया जिंक पर होगी। यदि यहाँ पर लोहे के ऊपर टिन की लेयर चढ़ा दी जाए, टिन की लेयर चढ़ाने पर भी लोहा बचा रहेगा, लेकिन फिर दोनों को कंपेयर करके देखते हैं कि यदि कभी ऐसा हो कि जिस लोहे के ऊपर टिन की लेयर चढ़ी हुई है और वहाँ पर यदि खरोंच आ जाए तो पहले किसका संक्षारण होता है, तो इसके लिए भी हम ई ज़ीरो की वैल्यू को देखेंगे। टिन के लिए जो ई ज़ीरो का मान है, यानी इसको रिप्रेजेंट करेंगे S N two plus plus two electron is equal to S N equal to E zero का मान दिया हुआ है equal to minus zero point one four volt. तो यहाँ पर जो लोहे का मान प्राप्त हुआ था वो है minus zero point four four volt. तो लोहे के लिए जो ई ज़ीरो का मान है वो ज़्यादा ऋणात्मक है, क्रियाशीलता लोहे की ज़्यादा होगी टिन की तुलना में, क्योंकि टिन के लिए ई ज़ीरो का मान कम ऋणात्मक है। तो यदि खरोंच आता है टिन की लेयर वाली लोहे की सतह पर तो यहाँ पर लोहे का संक्षारण हो जाएगा, पहले टिन का संक्षारण नहीं हो पाएगा क्योंकि टिन कम क्रियाशील है। लोहे की जो पाइप्स होती हैं जो ज़मीन के अंदर गड़ी होती हैं उसे भी संक्षारित होने से बचाना है, तो उसे किस प्रकार बचा सकते हैं, क्योंकि अगर ज़मीन के अंदर गड़ी हुई पाइप है तो वहाँ भी उसको नमी मिलता है, ऑक्सीजन भी मिल रहा है, तो वहाँ भी उसका संक्षारण बहुत तेज़ी से होगा। तो इस प्रकार के संक्षारण को रोकने की प्रक्रिया को हम कहते हैं कैथोडिक रक्षण या वैद्युतीय रक्षण। तो जो लोहा है जो जिससे कि बना हुआ है, जैसे कि नल का पाइप होता है या फिर पेट्रोल और डीजल की टंकियाँ होती हैं, तो इसको भी संक्षारित होने से बचाना है। तो यहाँ पर उससे ज़्यादा क्रियाशील धातु के संपर्क में इस लोहे की पाइप को उसके संपर्क में रखते हैं।
उससे ज़्यादा क्रियाशील में यहाँ पर यदि मैग्नीशियम लिया जाए तो मैग्नीशियम के लिए ई ज़ीरो का मान होता है minus two point three seven volt. तो ई ज़ीरो का मान वहाँ पर ज़्यादा निगेटिव है, ज़्यादा ऋणात्मक है और एफ ई के लिए होता है माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर फोर। तो यदि लोहे की वस्तु जो कि ज़मीन के अंदर है उसको यदि संपर्क कर दिया जाए किसी ऐसे धातु के साथ जो ज़्यादा क्रियाशील है, जिसके लिए ई ज़ीरो का मान ज़्यादा निगेटिव है, तो उदाहरण के रूप में हम लेते हैं कि मैग्नीशियम, मैग्नीशियम का यहाँ एनोड बना देते हैं और जो लोहे की वस्तु है वो यहाँ कैथोड का कार्य करेगी। तो मैग्नीशियम चूँकि एनोड है, ऑक्सीकरण की क्रिया होगी तो उसमें क्षय होने लगेगा और लोहे की जो पाइप है जो ज़मीन के अंदर है उसका बचाव हो जाएगा, वो संक्षारण की प्रक्रिया से उसमें धीमी हो जाएगी और रुक जाएगी। तो यहाँ जो मैग्नीशियम है वो एनोड है और ऑक्सीकरण की क्रिया होगी तो magnesium two plus plus two electron is equal to M G. तो मैग्नीशियम के चूँकि ई ज़ीरो के मान को अपचयन विभव के रूप में दर्शा रहे हैं, इसलिए यहाँ पर M G two plus plus two electron is equal to M G के रूप में लिखा जा रहा है। इसका मान हमने देखा minus two point three seven volt होता है। जबकि आयरन को हम व्यक्त कर रहे हैं F E two plus plus two electron is equal to F E, जो यहाँ पर कैथोड की तरह कार्य कर रहा है, इसके लिए जो ई ज़ीरो का मान है उसकी तुलना में कम ऋणात्मक है, minus zero point four four volt. तो पहले संक्षारण होगा यहाँ पर मैग्नीशियम का, मैग्नीशियम की प्लेट से जोड़ देते हैं जो टंकी है या जो नल के पाइप है उसको, तो जो नल है जो लोहे का बना हुआ है या जो टंकी है जो लोहे की बनी हुई है वो यहाँ कैथोड है और जो मैग्नीशियम का एनोड है उसके साथ इसको संपर्क कर दिया गया। तो मैग्नीशियम का क्षय होने लगेगा, मैग्नीशियम का ऑक्सीकरण होगा और इसका क्षय होने से रुक जाएगा। अगला हम देखते हैं कि किस प्रकार से जो क्षारीय विलयन होते हैं उसका भी लेप चढ़ाकर किसी भी लोहे की वस्तु को संक्षारित होने से बचा सकते हैं। जंग विरोधी विलयन, तो जंग विरोधी विलयन में मुख्य रूप से जो क्षारीय फॉस्फेट है या जो क्षारीय क्रोमेट है, इनके सॉल्यूशन में यदि लोहे की वस्तु को डुबा दिया जाए तो लोहे की वस्तु जो है उसके ऊपर इन सॉल्यूशन का लेयर चढ़ जाएगा। तो उदाहरण स्वरूप हम लेते हैं कि जो लोहा है उसको यदि यहाँ पर सांद्र सोडियम फॉस्फेट के विलयन में डुबा दिया जाता है तो लोहे के ऊपर एक लेयर बन जाती है आयरन फॉस्फेट की। लोहे को डुबाया जाता है सोडियम फॉस्फेट में, सोडियम फॉस्फेट आयरन की सतह से क्रिया करता है और बना लेता है आयरन फॉस्फेट। तो इस प्रकार जो आयरन के ऊपर एक लेयर बन गई, ये संक्षारण से उसे बचाती है। तो जंग विरोधी विलयन को लगाकर भी हम किसी भी धातु को संक्षारित होने से बचा सकते हैं।
संक्षारण के बचाव के लिए हम मिश्र धातुओं का भी निर्माण करते हैं। मिश्र धातुएं जिसमें दो या दो से अधिक धातुओं को मिलाकर समांगी मिश्रण बनाया जाता है, तो इस तरह से धातुओं का संक्षारण होने से रुक जाता है। जैसे stainless steel, nickel, iron, chromium, carbon को लेकर बनाया जाता है, वैसे ही पीतल को कॉपर और जिंक से और ब्रॉन्ज को कॉपर एवं टिन से बनाया जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो मरकरी और सोडियम को मिलाकर जो अलॉय बनाया गया है उसे हम सोडियम अमलगम भी कहते हैं। किसी भी धातु के साथ जब मरकरी मिलाते हैं तो जो अलॉय बनता है वो अमलगम कहलाएगा और यहाँ पर सोडियम लिया गया है तो सोडियम अमलगम है। इस तरह से हम मिश्र धातुओं के निर्माण के द्वारा भी संक्षारण को रोक सकते हैं।